नमस्कार साथियों, मैं हूं सुदेश कुमार और तिरछी बात चैनल में आपका स्वागत है। आठ बज चुके हैं और जैसा कि आपको मालूम है, हर रोज़ शाम को आठ बजे हम लेकर आते हैं आपके समक्ष जोरदार खबरों का प्रोग्राम। और आज यहाँ पे कुछ खबरें हैं जिनसे हम आपको विदित कराने कराने वाले हैं और जो कि बहुत ही ज़रूरी हैं, आपके आस पड़ोस की खबरें होती हैं। इस प्रोग्राम में हथीन, होडल, पलवल, हसनपुर इस इलाके की खबरें ज़्यादातर हम उठाकर यहाँ पर लाते हैं, लोकल खबरें। तो अभी स्टार्ट करते हैं और मैं आपको एक बात और बता देना चाहता हूँ, हम सबसे पहले अपने सौंध गांव की खबरों को लेते हैं प्रोग्राम के अंदर। उसके बाद जब सौंध गांव की खबरें ख़त्म हो जाती हैं तो उसके बाद हम दूसरे गांव की और शहरों की खबर यहाँ पे लेते हैं। साथियों, सबसे पहली खबर है मनोज भाई गांव सौंध बिझौकरा मंदिर से रिपोर्ट है उनकी कि सीवर लाइन की वजह से वाहन ज़मीन में धंस रहे हैं और आए दिन हो जाते हैं हादसे। जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, सीवर लाइन खोदने के बाद उसको गड्ढे को दबाते हैं तो वो अच्छी तरह से वहाँ पे कूट कूट के ज़मीन को अच्छी तरह से नहीं कर पाते हैं समतल, और वहाँ पे फिर क्या होता है, जो वाहन होते हैं भारी वाहन, वो उस ज़मीन के अंदर धंस जाते हैं। तो इसी तरह से अब परेशानियों का सामना करना पड़ेगा गांव वालों को जब तक ये सीवर लाइन दबेगी। तो उन्हों-, उनका आरोप ये भी है कि हर रोज़ यहाँ पर कोई ना कोई हादसा हो ही जाता है, क्योंकि जब सीवर लाइन को खोदकर वहाँ पे दबाया जाता है मशीन के द्वारा तो प्लान तो बिल्कुल करते ही नहीं है, वहाँ पे ऊंचा नीचा गड्ढा वगैरह रह जाता है, तो उसमें आए दिन बाइक वगैरह गिर जाती है या फिर किसी को ठोकर लग जाती है और ये बहुत सारी परेशानियाँ उठानी पड़ती हैं। अगली खबर है, आठ मई को शाम गौरक्षक दल में गौरक्षक दल मेवात को सूचना मिली पिंगौवा क्षेत्र के गांव ढाना में गौकशी के लिए गायों को ट्रक से खाली किया जा रहा है, तो गौ रक्षा दल ने उन गायों को बचाया और उनके साथ सौंध गांव का जो सौंध गांव का जो गौरक्षक दल है उसकी टीम भी उनके साथ वहां पर थी। तो गौरक्षक दल का भी हम बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं जो गौओं को बचाने में लगे हुए हैं। और गौ कसी करने के लिए जो भी ये कहते हैं, गौ कसी करने वाले जितने भी लोग हैं उनको थोड़ी सी शर्म आनी चाहिए, क्योंकि किसी दूसरे विशेष धर्म के लोगों की भावनाओं से नहीं खेलना चाहिए। आप पहले तो दूसरे धर्म की विशेष भावनाओं से खेलते हैं और फिर आरोप लगाते हैं कि हमारे साथ ये अन्याय हुआ, वो अन्याय हुआ। तो सभी को समान रूप मानकर चलें। किसी पशु के साथ या पक्षी के साथ किसी की भावनाएं जुड़ी हैं तो उन पशु पक्षियों को आहत ना पहुंचाएं। ये हमारी आपसे गुजारिश है सभी लोगों से। तो गौरक्षक दल ने, टीम ने अपना फर्ज पूरी तरह से निभाया। गौरक्षक दल सौंध गौरक्षक दल भी था उस टीम में और इन्होंने गौ माताओं को वहां से बचाया और उनको सुरक्षित स्थान पर पहुंचाया। हम धन्यवाद करते हैं गौरक्षक दल टीम का जो अपना कार्य बखूबी रूप से निभाते हैं।
अगली खबर है सौंद गांव के अंदर भाई राहुल ने, जिनको हरिया के बोलते हैं, उनमें से राहुल भाई ने अपनी नाली की सफाई खुद ही की और खुद ही सफाई में लग पड़े। और ये बहुत अच्छी पहल है साथियों गांव के अंदर। अगर सफाई आपके, आपके घर के आसपास अगर कोई गंदगी है और उस गंदगी को आप पंच सरपंच से कहते हो और फिर भी आपकी वो गंदगी साफ नहीं होती है, तो वहाँ पे फावड़ा कस्सी लेकर आपको खुद लग जा, लग जाना चाहिए उसकी सफाई के लिए, क्योंकि फ़िलहाल कोरोना का समय चला हुआ है और उस गंदगी से मच्छर मक्खियाँ ज़्यादा हो जाती हैं और मच्छर मक्खियाँ जैसे ही ज़्यादा होती हैं तो वहाँ पर कोरोना के फैलने की ज़्यादा गुंजाइश हो जाती है, क्योंकि मच्छर के काटने से मलेरिया, बुखार वगैरह आदि आ जाता है और जिस शरीर के अंदर पहले से ही रोग लग जाता है बुखार वगैरह का, तो उस शरीर के अंदर कोरोना की बीमारी बहुत जल्दी आती है। तो यहाँ पे आप सभी का फ़र्ज़ है, अगर आपके पंच सरपंच सफाई नहीं कर पाते हैं तो आप खुद अपने हाथों में फावड़ा कस्सी ले लीजिए और अपने आस पड़ोस को साफ कर लीजिए, क्योंकि ये आपकी जान के ऊपर बात बन आई है। फ़िलहाल ये बीमारी बहुत भयंकर रूप धारण कर चुकी है, तो इससे बचाव के लिए आपको खुद भी उठना पड़ेगा, खुद ही हाथों में फावड़ा कस्सी ले लीजिए। तो बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं राहुल भाई, खुद ही सफाई के लिए चल पड़े हैं। तो साथियों, सौंद गांव के अंदर भीमा जो कोली मोहल्ले में से हैं, उन मृत्यु हो गई है, भगवान को प्यारे हो गए हैं और बताया जा रहा है कि बीमार थे और बुजुर्ग भी थे और ऊपर से कोरोना की बीमारी चली हुई है, पता नहीं क्या होगा इस देश का और दुनिया का। तो मैं यही उम्मीद करता हूँ भगवान से कि भगवान उनके आत्मा को अपने चरणों में स्थान प्राप्त करे और उनकी आत्मा को शांति दे। यही मैं भगवान से उम्मीद करता हूँ और उनके परिवार को खुश रखे। बीमारी का समय चला हुआ है, इस बीमारी में सभी को सुरक्षित रखे भगवान, मैं यही प्रार्थना करता हूँ। अगली खबर है, गौरव हंस होडल अंधुआ पट्टी ने जानकारी दी है कि जतिन हंस पुत्र पवन कुमार हंस होडल अंधुआ पट्टी की अचानक करंट लगने से मृत्यु हो गई। 21 वर्ष की आयु में डॉक्टर जतिन फार्मेसी करके गवर्नमेंट अस्पताल होडल में जॉब करते थे। कितनी छोटी सी उम्र है और भगवान ने उनको उठा लिया। बहुत ही दुखद समाचार है और बहुत ही दुख की बात है, क्योंकि भगवान ने फिलहाल कहते हैं एक तरह से कहर ढाया हुआ है, वो किसी को भी नहीं बकस रहा है। इस बीमारी के बहाने लगा लो या कैसे भी लगा लो, फिलहाल एक तरह से बहुत ही बुरी कंडीशन में हमारा देश, हमारा समाज है। हमारे देश पर बहुत ही विकट परिस्थितियां फिलहाल हैं। तो 21 साल की उम्र थी गौरव हंस की और इनको भगवान ने अपने पास बुला लिया। बताया जा रहा है कि कोरोना पेशेंट थे, कोरोना की बीमारी हो गई थी और पलवल हॉस्पिटल में भी उनको भर्ती नहीं किया गया था डॉक्टर के द्वारा, क्योंकि वहाँ पे जगह नहीं है, बेड खाली नहीं है।
और साथियों, तूफान पंखे को साइड में हटा रहे थे तो भाई को उससे लगा करंट और उनकी मौके पर ही वहाँ पे मौत हो गई। तो ये भगवान के हाथ में है, न जाने किस बहाने से किसी को ले ले। जबकि हम यहाँ पे बहुत ही इस मुद्दे के ऊपर, इस बात के ऊपर बहुत ही शोक व्यक्त करते हैं। हम भगवान से प्रार्थना करते हैं कि भाई की आत्मा को अपने चरणों में निवास स्थान दे और इस तरह की घटना किसी भी भाई के घर में ना घटे, क्योंकि इस तरह की जब घटनाएं घटती हैं समाज के अंदर तो दिल रोता है, बहुत ही दर्द होता है। अगली खबर है मढ़ना का गांव से। मढ़ना का गांव में रंजीत पहलवान की हुई मृत्यु कोरोना की वजह से और पूरे गांव में शोक की लहर और पूरे गांव में तकरीबन 10-12 लोगों के आसपास हो चुकी हैं मौतें कोरोना की वजह से। साथियों, कोरोना विकट परिस्थिति और विकट रूप धारण कर चुका है, जिसने किसी भी गांव को, किसी भी क्षेत्र को और किसी भी शहर को नहीं बख्शा है। हर जगह पर कोरोना अपना तांडव कर रहा है और निवाला बना रहा है देशवासियों को, क्षेत्रवासियों को और ग्रामवासियों को। इससे बचा जाए। और दूसरी बात यह है कि मढ़ना का गांव के तुल्ला सरपंच ने की अपने पूरे गांव को सैनिटाइज करने की तैयारी, वो भी तैयारी में जुट गए हैं और अपने गांव को पूरी तरह से सैनिटाइज करने के लिए तैयार हो चुके हैं। अगली खबर है नरेंद्र सिंह की शिकायत है, गांव सौंध में फिलहाल पानी की भारी किल्लत है और गांव सौंध में तो किल्लत पानी की रहती ही है, ये आप सभी को पता है। और मैं यही गुजारिश करता हूं हर वीडियो में जेई साहब से और जो भी पानी के ऊपर कर्मचारी लगे हुए हैं कि गांव को पानी की समस्या ना होने दीजिए, गांव वालों की पानी की ज़रूरत को कम से कम पूरा करिए और बिजली की समस्या को भी पूरा करिए। ये प्राइमरी नीड होती हैं, आधारभूत आवश्यकताएं होती हैं किसी भी इंसान की, कम से कम इनकी तरफ तो सोचा जाए। अगली खबर है होडल के गांव में भी पुलिस ने दिखाई सख्ती, अब लॉकडाउन का उल्लंघन करने वालों की खैर नहीं। ज़्यादातर गांव में रहने वाले लोग ये कहते हैं कि हमारा कौन क्या बिगाड़ेगा। अब आप सतर्क हो जाइए क्योंकि पुलिस का डंडा आपका इंतजार कर रहा है। गांव में अगर आप चार लोग ताश खेलते हुए मिले तो भी आपको पकड़ लिया जाएगा, आपके खिलाफ हो सकता है केस भी दर्ज कर दिया जाए। अदरवाइज डंडा पुलिस का तो वो तो है ही है, वो तो लगना ही है हर हाल में, चाहे केस दर्ज हो या ना हो। तो बहुत सारे लोग ये सोचते होंगे कि गांव में कोई पुलिस वाले नहीं आएंगे, गांव में हमारी कोई चेकिंग नहीं करेगा। तो अब सतर्क हो जाइए, होडल के आस पड़ोस वाले जितने भी गांव हैं वहां पर पुलिस गश्त करने वाली है और छापे मारने वाली है। जो भी बिना मास्क के और बिना दूरी के डिस्टेंस के पाया गया उसको तुरंत पुलिस अपनी जिप्सी में रख लेगी और अपने साथ ले जाएगी, फिर उसकी खातिरदारी करेगी। तो सावधान हो जाइए, सरकार और पुलिस आप ही की भलाई के लिए ये मुहिम छेड़ रही है, ये अभियान चला रही है और पुलिस भी अपनी जान पर खेलकर लोगों के बीच में उतरती है, लोगों की भलाई के लिए ही, उसका कोई कसूर नहीं है।
अगली खबर है, होडल के करमन बॉर्डर पर दुकानदार द्वारा खोली जा रही दुकानें, सरकार के आदेश का नहीं किया जा रहा है पालन। पता नहीं ऐसे लोगों को क्या लगता है कि वो अब रात रात में अमीर बन जाएंगे या फिर एक दो घंटे दुकान ज़्यादा खोल लेंगे तो उनके घर में सुख समृद्धि आ जाएगी। लेकिन उनको ये पता नहीं है कि जिस दिन चपेट में आ गए तो माँ याद आ जाएगी अच्छी तरह से। लेकिन उनको ये बात समझ में ही नहीं आती, उनके पीछे लट पड़ेंगे तब जाकर उनको थोड़ा बहुत समझ में आता है। मैं कई बार ये सोचता हूँ कि क्या फ़ायदा ऐसे लोगों का इंसान के रूप में जन्म लेने का, जो यही नहीं समझते कि हमारे, हमारा जो संविधान है, हमारे देश की सरकार है, वो हमसे क्या करवाना चाहती है, उसके आदेश क्या हैं, उनका पालन करना है या नहीं करना है। ऐसे लोगों को देखकर लगता है कि शायद ये लोग जंगल में रहे होंगे और अब इनको एकदम से समाज रहने के लिए मिल गया और अब एकदम से समाज में आ गए हैं। इनको ना ही कायदे नियम कानूनों का पता है और अगर पता भी होता है तो उसका ये पालन नहीं करते हैं। तो ऐसी व्यवस्थाएं कहाँ होती हैं? जंगल के अंदर। तो जंगल राज ना बनाया जाए अपने शहर को, अपने क्षेत्र को, अपने मोहल्ले को और अपने गांव को। सरकार की बातों को माना जाए, सरकार के फेवर में चला जाए। अगली खबर है, होडल तहसील में कोविड 19 वैक्सीन लगाने का कार्य जारी, करीब तिहत्तर लोगों ने लगवाई वैक्सीन। तो होडल की जो तहसील है वहां पर वैक्सीन लगाई जा रही है और कम से कम तिहत्तर से लेकर पिछहत्तर तक लोगों ने वैक्सीन लगवा चुके हैं वहां पर। और वैक्सीन लगवानी भी चाहिए क्योंकि रोग से बचना है तो वैक्सीन जरूरी है। अगली खबर है, होडल उपमंडल नागरिक अस्पताल में कोविड 19 मरीजों के लिए आइसोलेशन वार्ड किए गए शुरू। होडल का जो सरकारी अस्पताल है वहां पे भी आइसोलेशन वार्ड शुरू कर दिए गए हैं लोगों के लिए और दो मरीजों को उनमें भर्ती भी किया गया है अब तक। तो टोटल मरीज ग्यारह भर्ती हैं होडल के उसमें, हाँ, हॉस्पिटल में। तो दो जो लोग हैं वो आइसोलेशन वार्ड में भर्ती हैं। अगली खबर है, होडल मुंडकटी पुलिस ने गांव सौंध में हुए झगड़े में प्रिंस सनो प्रताप के बयान पर करीब नौ लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया और प्रिंस ने पुलिस को बताया कि कुछ लोगों ने लाठी डंडों से उन पर, उनके ऊपर हमला किया और जान से मारने की धमकी दी गई। इस विषय के ऊपर एक मामला दर्ज पहले भी हो चुका है दूसरे पक्ष का, और दूसरे पक्ष का मामला अभी कल दर्ज हुआ है। तो लड़ाई झगड़े में कुछ नहीं रखा, प्यार से रहना चाहिए, हम यही गुजारिश करते हैं। प्यार से रहने की बजाय होड़ किसी की नहीं होती है। अगला केस है, पलवल जीएच में इलाज के लिए ऑटो से लाए युवक की बिगड़ी हालत देखकर महिला बेहोश होकर गिरी, युवक की हुई मौत, सांस लेने में थी दिक्कत। साथियों, इस केस में बताया जा रहा है कि युवक सही था घर पे और एकदम से सांस लेने में परेशानी आने लगी और जैसे ही उनको इलाज के लिए हॉस्पिटल लाया गया तो हॉस्पिटल में अंदर जाने से पहले ही उस युवक की मृत्यु हो जाती है और उस युवक को देखकर उसके साथ जो महिला थी वो बेहोश होकर ऑटो के पास गिर पड़ी है।
देश के ऊपर बहुत बड़ी विकट सम, विकट परिस्थितियाँ फिलहाल देश की हैं और सभी को यहाँ पे सावधानी से रहना है, सभी को अपने आप को संभालना है, अपने परिवार को संभालना है, अपने रिश्तेदारों का हालचाल जानते रहना है और सभी को एक तरह से कहते हैं ध्यान से रहना है, सावधान रहना है। अगली खबर है, पलवल प्रशासन ने सुबह सात बजे से दस बजे तक दुकान खोलने की परमिशन मिलने के बाद भी दुकानदार चोरी छुपे कर रहे हैं दुकानदारी। तो पलवल में भी यही हाल है जैसा होडल में है, चुपचाप से दुकान को खोल के सामान बेचते हैं। पता नहीं इन लोगों को कौन समझाए और कब ये समझ में आएगी इनके, ये कोई कुछ नहीं बता सकता कि दुकान को खोलने का जब समय दिया है तो उसी में दुकान खोली जाए, उसके बाद क्यों दुकान खोलते हो? क्या जान प्यारी नहीं है अपनी या किसी और की या किसी पड़ोसी की? अगली खबर है, हथीन तहसील के शमशान घाट में नहीं हो रही चिताओं की राख ठंडी, तीन दिन में लगातार छह शवों का किया अंतिम संस्कार। तो साथियों, हथीन में भी बहुत ही गहरा तांडव है कोरोना से मरने वाले लोगों का, और वहां पे भी चिताओं की लाइन लगी हुई है। तो मैं आपसे यही फिर बार-बार कहना चाहता हूं, अपने आप को सैनिटाइज रखिए, क्वारंटाइन रखिए, अपने घर में रहिए और हाथ पैरों को साफ रखिए, कई कई बार नहाइए और शुद्ध रहिए और सिंपल खाना खाइए जिससे कि आप बीमार ना पड़ें। अगली खबर है, पलवल के बस अड्डे चौक पर प्राइवेट वाहनों में बिना अनुमति के सवारियों को बिठाकर लॉकडाउन के नियमों का किया जा रहा है उल्लंघन। इन लोगों को भी ऐसा लग रहा है कि अभी बस इस लॉकडाउन लॉकडाउन में अमीर बन जाएंगे, इसलिए लोगों को प्राइवेट वाहनों में भी बैठाकर और उन ना कोई मेन डिस्टेंस मेंटेन है, ना ही कोई और कोई रूल का पालन किया जा रहा है और लगे हुए हैं बस अपने दो चार रुपये के लोभ में और कर रहे हैं खेल अपना जो भी कुछ है। अगली खबर है, पलवल जीएस मोड़ पर बेवजह घूम रहे लोगों पर डीएसपी यशपाल खटाना ने बरसाए डंडे, मौके पर शहर थाना प्रभारी भी रहे मौजूद। बिल्कुल बरसाए जाएं, क्योंकि जब कोई काम ही नहीं है तो फिर घर से बाहर क्यों निकलते हैं, इस बीमारी को और ज़्यादा बढ़ावा क्यों दे रहे हैं लोग। तो लोगों को अपने घर में रहना चाहिए, क्वारंटाइन में रहना चाहिए। अगली खबर है, पलवल सीएम के पलवल सीएम से पति के लिए ऑक्सीजन गैस की गुहार करने वाली नीमलता निवासी बुजुर्ग महिला को फिर नहीं मिल रही गैस, लगाई गुहार। इन महिला के पति हैं वो बहुत बीमार चल रहे हैं और इन्होंने सीएम के सामने, सीएम खट्टर साहब के सामने भी गुहार लगाई थी कि मेरे पति को गैस नहीं मिल पा रही है, ऑक्सीजन गैस नहीं मिल पा रही है। तो उस समय इनका बंदोबस्त करवा दिया गया था, लेकिन फिर भी अब फिर कमी हो गई है और फिर इनको सिलेंडर, ऑक्सीजन गैस का सिलेंडर नहीं मिल पा रहा है और पति की हालत है खराब। तो वही बात है, देश पर विकट परिस्थितियां हैं। हर इंसान, हर परिवार से कोई ना कोई दुखी है, कोई अपने परिजनों को लेकर दुखी है, कोई अपने पड़ोसी को लेकर दुखी है, किसी के अपने परिवार पर ही आफत टूटी पड़ी हुई है। तो बहुत दुखी है फिलहाल देश और बहुत दुखी है फिलहाल हमारे जितने भी लोग हैं देश के, सभी के सभी।
हथीन में बेवजह घूमने वाले लोगों के पुलिस ने काटे चालान। बिल्कुल सही बात है, बेवजह नहीं घूमना चाहिए लोगों को और पुलिस को चालान काटने भी चाहिए। अगली खबर है, कोरोना काल में कालाबाजारी कर रहे लोगों के मुंह पर तमाचा है ये शख्स, मुफ्त में बांट रहा है दवाइयाँ। तो दोस्तों कहते हैं एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, तो ऐसे भी पहलू हैं समाज के अंदर। ज़्यादातर खबरें मिलती हैं कि फलाना आदमी लॉकडाउन के अंदर बहुत सारा पैसा कमा गया <clears throat> दुकान से या फिर किसी और चीज़ से कालाबाजारी करके। लेकिन इसी समाज के अंदर ऐसे भी लोग रहते हैं जो लोगों की सेवा को परम धर्म मानते हैं, जिनको कालाबाजारी से कोई मतलब नहीं है और फ्री में ये भाई दवाइयाँ बांट रहा है किसी गरीब को, बेसहारा को, जो भी ज़रूरतमंद है उसको। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अपने मेडिकलों में बैठे हैं और दस रुपये की चीज़ को सौ रुपये में बेच रहे हैं। तो आप अंदाज़ा लगा लीजिए कौन देशभक्त और कौन गुनहगार। इन चीज़ों से आप अंदाज़ा लगा भी सकते हैं। मैं ये नहीं कहता कि बिल्कुल आप मत खाइए, आप आटे में नमक के जैसा आप निकाल सकते हैं, लेकिन ये नहीं है कि आप लोगों की मजबूरी का फ़ायदा ही उठाने लगो। आम जनता है, जनता की हाय लेकर बैठ जाती है कई बार। अगली खबर है, पलवल के आगरा चौक की सड़क को माइक्रो कंटेनमेंट जोन के चलते दोनों ओर से किया बंद। बिल्कुल ही चौकस जाम कर दिया है, चक्का जाम कहते हैं जिसको। माइक्रो कंटेनमेंट कंटेनमेंट के चलते हुए आगरा चौक की सड़क को बिल्कुल बंद कर दिया गया है। तो साथियों, यह थी कुछ खबरें, जोरदार खबरें जो प्रोग्राम हम लेकर आते हैं शाम को आठ बजे। और मैं उम्मीद करता हूं आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन हमारे इस प्रोग्राम से मिलती होगी और मैं ये भी उम्मीद करता हूं कि आपकी बहुत सारी समस्याएं इस प्रोग्राम की वजह से सुलझ भी जाती होंगी। और दूसरी बात यह है साथियों, किसी भी भाई को अगर कोई समस्या है तो हमारे व्हाट्सएप नंबर पर अपनी समस्या का फ़ोटो खींचकर या और हमारी और अपनी समस्या को वहाँ पर लिखकर हमें बता सकते हैं। हम आपकी समस्या को अपने प्रोग्राम जोरदार खबरें प्रोग्राम में शामिल करेंगे अवश्य। तो आपके सामने जो भी नंबर दिखाई दे रहा है उसमें मेरा व्हाट्सअप नंबर है और अजीत मास्टर का व्हाट्सअप नंबर है। जिस किसी भी व्हाट्सअप नंबर पर आप अपनी खबर को पहुंचाना चाहें, जो भी आपको सुविधा अच्छी लगे उस पर आप अपनी खबर को पहुंचा सकते हैं और अपने गांव मोहल्ले की खबर को आप लोगों तक पहुंचा सकते हैं। और हो सकता है पंच सरपंच उसके बारे में सोचें और आपकी समस्या को हल कर दें। तो यह थी आज की खबर। मैं उम्मीद करता हूं आपको यह प्रोग्राम अच्छा लगा होगा और नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्दी फिर से लेकर आऊँगा कल आठ बजे जोरदार खबरों का। तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, कोरोना से बच के रहिए, दवाई गोली लेते रहिए। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।